नमस्कार दोस्तों, एनके मोनीटर चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है दोस्तों चाड़क के नीती, चाड़क के दोरा रचितेक नीती गरंत है जिसमें जीबन को सुखमे और सफल बनाने के लिए उपियोगी सुझाओ दिये गए हैं इस गरंत का मुख्य विशय, मानप समाज को जीबन के हर एक पहलू की ब्योहारिक शिक्षा देना है चाड़क के एक महान ग्यानी थे, जिन्होंने अपनी नीतियों की बदालत चंद्रगुप्त मौरे को राजा की गद्धी पर बिठा दिया था जानिये चाड़क की कुछ ऐसी महतवपूर नीतियां जो आपको जीबन के किसी ना किसी मोड पर कामा सकती हैं दोस्तों अगर आप अपने जीबन में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करियेगा मित्रों कहा जाता है पती पतनी के साथ जन्म होते हैं लेकिन आज कल ये जोड़ी एक जन्म के लिए भी ठीक से जीबित रहे तो बहुत अच्छा है पती पतनी के 20 संबंद अच्छे हो या बुरे ये आपके आसपास की उर्जा पर निर्भर करता है आपको हमेशा अपने आसपास के वातावरर को सकारात्मक उर्जा से भरा बनाने का प्रियास करना चाहिए और नकारात्मक उर्जा का संकेत भी नहीं देना चाहिए मित्रों किसी भी दिन को सफल और सुखद बनाने के लिए सुबह का समय बहुत महत्वपूर होता है चाड़क के नीती के अनुसार अगर कोई महिला सुबह उठकर अपने पती के साथ कुछ खास काम करती है तो उनके रिष्टे में मधुरता आती है और भाग्य भी चमकने लगता है तो चलिए मित्रों आज के इस वीडियो के मध्यम से हम आपको कुछ ऐसे कामों के बारे में बताएंगे जो अगर पती और पतनी एक साथ करते हैं तो निश्चिर रूप से आपकी किस्मत को रोशन करेंगे और आपके रिष्टे को मजबूत करेंगे मित्रों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले करपया आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए क्यूंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाते हैं अब चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो नमबर एक योग मित्रों अगर पती पतनी एक साथ सुबा के समय योग करते हैं तो वे दोनों फिट रहते हैं और उनका दिमाग शांत रहता है और इससे सकार आत्मक उर्जा भी पैदा होती है जिससे उनके बीच लड़ाई जगड़ा भी नहीं होता है जिससे आपका पूरा दिन बहुत अच्छे से गुजर जाता है नमबर दो भगबान को नमन मित्रों सुबा भगबान का आशिरवा लेने से दिन की शुरुआत बहतर होती है इससे आपके शरीर में सकार आत्मक उर्जा का प्रबाह भी होता है इसलिए पती के साथ पूजा करना या हाँच जोड़ कर प्रडाम करना सबसे अच्छा माना जाता है नमबर तीन तुलसी में जल चड़ाएं मित्रों सुबा इसनान के बाद पती पतनी मिलकर तुलसी माता को जल चड़ाते हैं फिर उनकी जोड़ी जीबन भर बनी रहती है और ऐसे लोगों का बैवाहिक जीबन किसी भी तरह की परेशानी का कारण नहीं बनता है नमबर चार प्रेम मित्रों अगर पती पतनी दिन की शुरुआत प्रेम से करें तो उनका मूड फ्रेश हो जाएगा आपके अंदर दिन भर जोश बना रहेगा और फिर आप अपने सभी कार अधीक उर्जा के साथ कर पाएंगे इससे आपके अंदर आपसी प्रेम और विश्वास भी बढ़ेगा इसलिए पती पतनी को चाहिए कि वो सुबा उठकर प्रेम करें और एक दूसरे को गले लगाएं दोस्तों आज के लिए बस इतना ही आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक जरूर करें साथ ही अपने दोस्तों में इसे शेयर करें और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं दोस्तों मिलते हैं एक इसी प्रकार के नॉलेजबल वीडियो के साथ तब तक के लिए जै हिंद जै भारत